हाई फ्रेंड्स मैं हूँ संचिता और वल्कम बैक टू मैं चानल फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ शेयर करूंगे एक अमीजिंग होममेट इंस्टैन्ट बोडी पॉलिशिंग ट्रीटमेंट और बोवी सिर्फ घर की चीजों को इस्तमाल करके और इस बोडी पॉलिशिंग ट्रीटमेंट को करने से इंस्टैन्ट आपके बोडी में चमक आ जाएगा और आपके पूरे बोडी के साथे डेट स्किन रिमोफ होकर आपके बोडी बहुत सॉप्ट, स्मूद, ब्राइट और ग्लोइंग बन जाएगा और इस बोडी पॉलिशिंग ट्रीटमेंट को अगर आप हपते में सर्फ दो बार करते हैं तो आपके बोडी में रहने बाले साथे डार्क पैचिस, पिग्मेंटेशन, संदान, धीरे दीरे रिमोफ होकर आपके बोडी के स्किन टोन बहुत निखर जाएगा तो फ्रेंड्स इसलिए आप वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहेना और साथे स्टेप को ठीक से फॉलो करना और हाँ वीडियो देखने से पहले आपको छोटा साए काम करना है आप वीडियो के नीचे दियेगा इस सब्सक्राइब बटन और बेल बटन को अभी प्रेस करके अल नोटिफिकेशन को अन कर दीजे इसने मैं जब भी नया वीडियो अप्लोड करूंगे आपके फोन में नोटिफिकेशन चला जाएगा और आप मेरे साड़े वीडियो को सबसे पहले देख पाएंगे किसे भी वीडियो को मिस नहीं करेंगे और अगर आपको ये वीडियो देखकर अच्छा लगे तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना तो हमारा बोडी पॉलिशिंग ट्रीटमेंट का फर्स्ट एफ है टेके शावर विट लिउको मोटर तो इसके लिए आप एक लूफा में थोड़ा सा बोडी वश लेकर इससे आप अपने पूरे बोडी को ऐसे रब करते हुए क्लीन कर लीजे और फिर उसके बाद लिउको मोटर यानि की हलका गरम पानी से नहा लीजे तो उसके बाद हमारा सेकंड स्टेफ में इंस्टैन बोडी ब्राइटनिंग स्क्रब तो इसके लिए आप सबसे पहले थोड़ा से शुगर लेकर क्रेश कह लीजे और फिर एक बोल में 4-5 टिबल स्पून ग्राइट शुगर लीजे फिर इसमें आड कीजे 4 टिबल स्पून 100% पियोर एक्स्टा वर्जिन कोकोनेट ओल और 1 टिबल स्पून हल्दी पाउडर और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लीजे तो लीजे ये हमारा इंस्टैन बोडी ब्राइटिनिंग स्क्रब रेडी हो चुका है तो सबसे पहले आप अपने बोडी को पानी से गिला कर लीजे और फिर इस स्क्रब को लेका धीरे धीरे हलके हातों में पूरे बोडी को स्क्रब करते रहिए तकरिबन 4-5 मिनट तक और आप इस बोडी स्क्रब को अपने बोडी के हर जगा पर अपलाई कर सकते हैं इससे आपके बोडी के कंपलिक्शन इंस्टैन बहुत ब्राइट हो जाएगा और आपके बोडी के सारी डेट स्किन के लेयर रेमूफ होकर बोडी बोडी बहुती ग्लूइंग, सॉफ्ट और स्मूध हो जाएगा तो 4-5 मिनट तक पूरे बोडी को ऐसे स्क्रब करने के पात आप नॉर्मल पानी से बोडी को वश कर लीजे तो अब हमारा लास्ट टेफ है इंस्टैन बोडी ब्राइटनिंग पैक इसके लिए आप सबसे पहले 4-5 टेफल स्पून बेसन लीजे फिर इसमें एड कीजे 2 टेफल स्पून कॉफी हाप स्मॉल कप पोटेटो जूस हाप स्मॉल कप रॉव मिल्क और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लीजे तो लीजे ये हमारा इंस्टैन बोडी ब्राइटनिंग पैक रेडी हो चुका है तो अब इस पैक को लेकर पूरे बोडी पर अपलाई कर लीजे अच्छे से जहां जहां पर आपने स्क्रब किये थे ये बोडी ब्राइटनिंग पैक बहुत एफेक्टिव है आपके बोडी में जो संटैन जो पिग्मिनटेशन होते है उसको रेमूफ करने के लिए और इसे अपलाई करके आप 20 मिनिट के लिए छोड़ दीजे और 20 मिनिट बाद बोडी को नॉर्मल पानी से वश कर दीजे और पैक को रेमूफ करने के बाद आप फाइनल रिजल देख सकते हैं मेरे बोडी के स्किन कितना शाइन कर रहा है और इंस्टैन कितना निकार आ गया है मेरे स्किन पर और मेरे स्किन काफी जादा सॉफ्ट और स्मूध भी हो गया है तो बोडी वर्ष करने के बाद लास्ट में मैं अपने पूरे बोडी पर अप्लाई कर लूँगी बोडी लोशन इससे आपके बोडी के स्किन मौशराइज रहेगा और स्किन और भी ग्लोईंग और खुबसुरत दिखेगा तो फ्रेंट्स ये था सबसे बेस तरीका नाच्रल चीज़ों को घर पर इस्तेमाल करके इंस्टन बोडी पॉलिशिंग ट्रीटमेंट करना तो उमीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्फुल होगा तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर करें